आज मैं बनाने जा रही हूँ arabi k patto ki saag और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और आज हम इसे Bina masalo ke बनाएंगे।
हेलो फ्रेंड्स, मैं PAYAL, आपका मेरे चैनल cook_with_payal में बहुत बहुत स्वागत है।
तो सबसे पहले मैंने 20 ग्राम इमली ले लिया है और इसे हम अच्छी तरह से पानी से धो लेंगे और उसके बाद हम पानी में डुबोकर इसे आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए और हम इसका पल्प निकाल सके। और तब तक के लिए हम arbi k patto को काट लेते हैं। तो ये मैंने arbi के पत्ते ले लिए हैं डंठल के साथ। फिर डंठल का जो निचला हिस्सा है इसे हम चाकू की सहायता से थोड़ा सा कट करते हुए इसके रेशे निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें चारों तरफ से कट करते हुए इसका रेशा निकाल लेना है। ये देखिए, फिर हम इस डंठल को पत्ते से अलग कर लेंगे। तो हम इसी तरह से सारे पत्तों को डंठल से अलग कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने इसका डंठल अलग कर लिया है पत्तों से। अब हम इन सबको काट लेंगे। तो ये मैंने arbi के पत्ते ले लिए हैं और फिर इसे हम सबसे पहले काट लेते हैं। इस तरह से हम हाथों पे लेके चाकू की सहायता से इसे काट लेंगे। तो इसी तरह से हम सारे पत्ते काट लेंगे। तो इन पत्तों को हमने पहले ही पानी से अच्छी तरह से धो लिया था। तो ये देखिए, इसी तरह से हम सारे पत्ते काट लेंगे। अब हम इसके डंठल काट लेते हैं। तो ये डंठल बहुत ही जल्दी गल जाते हैं, तो आप किसी भी साइज में इसे काट सकते हैं। तो ये देखिए, हमने इसके डंठल भी काट लिए हैं। तो अब हम इस तरह का बर्तन ले लेते हैं और उसमें हम arbi k patto को और इसके डंठल को इसमें डाल देंगे। फिर हम इसमें एक बड़ा ग्लास पानी डाल देंगे। पानी हमें उतना डालना है कि ये आधा डूब जाए। और फिर हम इसमें हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे और गैस के फ्लेम को हम मीडियम टू हाई पर ऑन कर देते हैं और इसे हम उबाल लेंगे। तो नमक को हम अच्छी तरह से इसमें मिला देते हैं।
फिर हम इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए उबलने देंगे। तो देखिए 15 मिनट हो गए हैं और ये अच्छी तरह से गल गए हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। तो अब हम पैन गरम कर लेते हैं। फिर हम इसमें 2tbsp के करीब सरसों का तेल डाल देंगे और जैसे ही तेल गरम हो जाए इसमें हम डालेंगे 4 सूखी लाल मिर्च। फिर हम इसमें डालेंगे 2tbsp grated garlic. इसे मैंने ग्रेट करके लिया है और इसे हम अच्छी तरह से चला लेंगे पहले। बस थोड़ी देर चलाने के बाद अब हम ये जो अरबी के पत्तों को हमने उबाला था इसमें मिला देंगे। और अभी हम गैस के फ्लेम को मीडियम पर करके इसे हम उबालते हैं। फिर हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और याद रहे आपने पहले भी नमक डालकर इसे उबाला था तो आप नमक हिसाब से डालें। फिर हम इसमें इमली का पल्प डाल देंगे जो हमने इसे भिगो कर रखा था। तो ये मैंने 4tbsp के करीब इमली का पल्प डाला है। इससे साग में बहुत अच्छा खट्टापन आता है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो इसे हम अच्छी तरह से चला लेंगे और फिर हम इसे ढककर 5 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे। तो 5 मिनट हो गए हैं, अब हम ढक्कन हटा के देख लेते हैं। तो ये देखिए हमारी साग अच्छी तरह से गल चुकी है और हमारी अरबी के पत्तों की साग बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसे एक प्लेट पर निकाल लेंगे। तो ये देखिए, आप इसे रोटी चावल के साथ खा सकते हैं। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें।
आपको मेरी recipe कैसी लगी नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सकें। Thank you.